कानपुर के मर्चेंट चैम्बर सभागार में हुए व्यापारी सम्मेलन में भी केंद्रीय मंत्री meenakshi lekhi ने विपक्ष पर हमला बोला। यहां पर कांग्रेस नेता rahul gandhi के राम मंदिर के दर्शन करने के सवालों पर उन्होंने कहा कि जो लोग कभी भगवान राम के अस्तित्व पर सवाल उठाते थे, चुनाव आने पर उन्हें भगवान राम नजर आने लगे हैं, उनकी शरण में जाने की बात कहने लगे हैं। उन्होंने कहा कि ये सब चुनावी हिंदू हैं। प्रियंका गांधी के बयानों पर पलटवार करते हुए कहा कि देश का सोना कहाँ गया, खाद किस खाते में गया, आखिर इसकी नौबत उस समय क्यों आई? कॉमनवेल्थ से लेकर इतने घोटाले हुए तब ऐसे लोग कहाँ थे? देश में सत्ता विरोधी लहर को नकारते हुए meenakshi lekhi ने कहा कि देश में इस समय प्रो इनकम्बेंसी का माहौल है, मोदी के मुकाबले विपक्ष में पीएम का चेहरा कोई नहीं, इस पर सब मौन है। इससे पहले व्यापारी सम्मेलन में शिरकत करते हुए उन्होंने व्यापारियों के हित में किए गए कार्यों को भी बताया। यहाँ पर भाजपा प्रत्याशी रमेश अवस्थी, मणिकांत जैन, विधायक महेश त्रिवेदी, एमएलसी अरुण पाठक, निर्मल त्रिपाठी समेत अन्य लोग मौजूद रहे।
चुनावी मेंढक है जो बारिश आने पर टर्राते हैं, तो चुनाव के समय पर ये चुनावी हिंदू हैं, आगे पीछे राम के अस्तित्व पर प्रश्न उठाते हैं, लेकिन चुनाव आने पर इनको अयोध्या भी याद आती है, जो कि आप सबके सामने वो क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या, तो प्रत्यक्ष है और आपके सामने दिख रहा है कि किस प्रकार की हरकतें ये लगातार करते हैं कि भगवान राम के अस्तित्व को नकारने वाले लोग भगवान राम की शरण में जाने को तैयार हैं सिर्फ और सिर्फ चुनाव के लिए। अगर इनका मन ही बदल जाता और ये वाकई हिंदू आस्था और सनातनी आस्थाओं से जुड़ गए होते तो शायद देश इतनी बदहाली में नहीं होता।